चक्तु का मकाबला करने के सिवाए असाधारन वीरता के लिए कीर्ती चक्तु बेजर रोहित सूरी दी पारशुट रेजिमेंट मेजर रोहित सूरी उस दल के मिशन लीडर थे जिसे जम्मू एवं कश्मीर में आतंकवादियों के छिकाने पर कारवाई करने का कारे सौंपा गया था जब दल आतंकवादी छिकानों के निकट आगे बढ़ रहा था उसी समय आतंकवादियों ने अनिश्चित रूप से गोली बारी शिरू कर दी आपने सुत्र इच्छा शक्ती और युद्ध लेटर्थ की उच्चिक शमता का प्रदर्शन करते हुए अपने दल को आगे बढ़ने तथा खुले में आतंकवादियों का मुकाबला करने का निर्देश दिया आपने अपने साथी के साथ निकट पहुँचकर वहाँ पर खड़े दो आतंकवादियों को मार गिराया तथ पश्चात खुले में सड़ी आतंकवादियों को मार गिराने के बाद आपने फायर बेस को लक्ष पर हमला करने का निर्देश दिया जंगर में दो आतंक वाधियों की हर्कत का पता चलने पर अपने दल पर उत्पन्न खतरे को भाबते हुए आपने अपनी सुरक्षा की परवाह नव करते हुए निजी हत्यार से आतंक बागियों का मुकाबला करके निकट के मुकाबले में दोनों ही आतंक बागियों को निश्ट प्रभावी कर दिया मेजर रोहित सूरी ने अपनी लडायक सोच, पेशेवर द्रिश्टिकों, योधा स्वभाव, अनुकर्णी नेत्रत के तखा करके से उपर उठकर अपनी साखस से कारे का प्रियान वयन परिपूर्ण रूप से सुनिश्टित दिया और निकट मुट भेड में चार आतंक बाग का सफाया कर दिया मेजर रोहित सूरी यूप सार्श्टित वर्ज और फर्जी में बस एक मात्रा कांतर होता है अगर मैं अपने देश अपने भाईयों के लिए अब नहीं लड़ा तो मैं अपनी नजरों में फर्जी बनके रह जाओंगा सर आप प्रॉमिस यूँ आप मुझे कहीं भी भीज़ दीजिए मैं अपने हर एक सिपाही को जिन्दा सही सेलामत बापस लाओंगा कि हिंदुस्ता मों चुप नहीं बैठेगा इन नया हिंदुस्तान है यह दर में कुछेगा भी अम्मारे कर भी